Good morning students कल हमने discuss किया था How to find the square of numbers How to find the square of numbers और मैंने आपको बाताया भी था कि square कैसे find करती हैं किसी भी number का अगर मैं आप से बोलता हूँ जो 1 का square find करो तो आप 1 की multiply 1 में कर देंगे 1, 1, 1, 1 2 का square बताईए तो 2 का square कितना होगा 2 into 2, 2, 2, 2, 4 3 का square कितना होगा 3 का square कितना होगा 3 into 3 4 का square कितना होगा 4 into 4, 16 ऐसी 5 square कितना होगा 5 into 5 कितना हो जाएगा 25 6 square 6 into 6, 36 देखें मैंने आपको इसारे square कैसे point करते हैं बहुत अच्छे से बता दिया था अगर मैं आप से बुच्छा हूँ कि 10 का square बताईए तो 10 का square कितना होगा 10 into 10 10 की multiply 10 में करीए तो कितना हो जाएगा 100 और ये मैंने आपको square की help से कैसे हम find करते हैं square को ये सब भी आपको कल एक वीडियो में सिखा दिया था आज मैं एक नई activity आपके सामने present करने जा रहा हूँ जो बहुत ही interesting है जैसे कि आप पहले भी उसको कर चुके हो आपने पहले इसी activity के थुरू आपने सीखा था कि हम कि नमबर के multiply कैसे करते हैं तो वह ये activity देखे ये आपके सामने है कैसे किसी number के multiply करते हैं ये आपने इस activity के थुरू पहले सीखा था और आज आप सीखने जा रहे हो इसी activity के थुरू के हम किसी भी number का square को कैसे point कर सकते हैं कैसे बहुत easily learn कर लेगे तो देखे यहाँ पर यह मैंने activity आपके सामने present करी है square of the numbers square of the numbers activity क्या है activity का नाम square of the numbers तो यहाँ से देखे अगर मैं ये one का square one का square कितना होता है one अब देखे आगे two का square कितना so कर रहा है four three का square अब हम चेक करेंगे कितना है nine four square देखे sixteen five square twenty five six square कितना होता है देखे thirty six seven square seven square कितना होता है forty nine seven square कितना होता है forty nine उसके बाद देखे 8 स्क्वायर 64 9 स्क्वायर 81 10 स्क्वायर 100 और 11 स्क्वायर 121 कितना है 121 उसके बाद 12 स्क्वायर 144 13 स्क्वायर 169 14 स्क्वायर 196 15 स्क्वायर 225 उसके बाद देखे 16 का जो स्क्वायर होगा 256 17 स्क्वायर 289 तो आप सभी को पूत अच्चे से ये एक्टिविटी स्वंज में आ गई होगी कि जितने भी आपको स्क्वायर ऐसे एक्टिविटी एक बनानी है 1 से 50 तक के स्क्वायर नंबर के स्क्वायर की एक्टिविटी ऐसे आपको प्रिपेर कर लेनी है सभी बच्चों को बनाकर मुझे सेंड करनी है और आपको 1 से लेकर 20 तक square आप सभी को learn होने चाहिए कि वो mathematics में बहुत ज़्यादा useful होने वाला है आप सभी को 1 से लेकर 20 तक square सभी के learn होने चाहिए तो आप सभी बहुत अच्छे से learn कर लेंगे और इस activity को हर एक students बहुत clearly बना लेगा जैसे कि आप पहले भी बना चुके हो multiplication का सेम ऐसे ही है square का आपको बनाना है और आपको मुझे send करना है numbers आप यूज़ करोगे एक से लेकर 1 से लेकर 50 तक सारे numbers का आप square को present करेंगे इस activity में तो आप सभी को यह सभी activity बहुत पसंद आई होगी देखे इसमें आगे भी आप एस चैक कर सकते हैं 18 square देखे 18 square कितना होगा यह 424 उसके बाद देखे मैं आगे तक जाता हूँ मैंने चैक करा यहाँ देखे मैं यहाँ 30 square तो 30 square कितना प्रेज़न करा है 900 उसके बाद 31 square देखे 32 square 33, 34 आप सभी कोई वीडियो पसंद आई होगी Thank you students Have a nice day